जय हिंद साथियों, देखेंगे साथियों Prachin Itihaas का पाषाण काल। यहाँ से भी क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं, कुछ क्वेश्चन आंसर देखेंगे और साथ में हम इनको ध्यान से पढ़ भी लेंगे कि एक बार पढ़ेंगे तो उसके बाद क्वेश्चन दोबारा जब आता है एग्जाम में तो टेंशन नहीं रहेगा। तो सबसे पहले पाषाण काल की खोज किसने किया था और कब किया था, एक क्वेश्चन बन सकता है। तो इसकी खोज अठारह ईस्वी में रॉबर्ट ब्रूस फुट ने किया था। ठीक है, तो पाषाण काल की खोज किसने किया था? रॉबर्ट ब्रूस फुट ने किया था। कोई ब्रूस था ना, वो ब्रूस होता है ना दंत मंजन वाला ब्रूस, वही ब्रूस फुट ने किया है। ठीक है, कब किया है? तो तिरसठ में किया है, तिरसठ। ठीक है, तिरसठ, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए पहला क्वेश्चन कहता है इनमें से कौन सा पाषाण युग के तीन प्रमुख कालों के अंतर्गत नहीं आता है? बताइए। इनमें तीन जो है पाषाण काल के प्रमुख अंग हैं, चौथा इसमें से नहीं है, तो आपका ताम्र पाषाण काल। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, क्योंकि पाषाण काल के तीन अंग हैं आपका पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। ठीक है, ये है तीन। ठीक है, इसके बाद ताम्र पाषाण काल जो है एक अलग हो जाता है। चलिए आइए देखते हैं पूरा पाषाण काल के बारे में समझते हैं, यहाँ से क्वेश्चन क्या क्या पूछ सकता है। इसका काल है साथियों 12 लाख ईसा पूर्व से लेके 12,000 ईसा पूर्व तक। ठीक है, 12 लाख से 12,000 याद करना है, कोई दिक्कत नहीं है। इसका मुख्य क्या है? आग की खोज सबसे पहले कब हुई थी? तो पूरा पाषाण काल, पूरा माने सबसे पहले वाले पाषाण काल में क्या हुई थी? आग की खोज हुई थी पत्थर से। ठीक है, यहाँ पर है पत्थर के बड़े बड़े हथियार प्रयोग किए जाते थे। बड़े बड़े हथियार जो है पत्थर के प्रयोग होता था किसमें? पूरा पाषाण काल में। ठीक है, एक है इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसका नाम याद कर लो, भीम बेटिका गुफा में पूरा पाषाण काल का चित्र देखने को मिला है। ठीक है, पहले लिखने की कला नहीं थी, चित्र बनाने की कला थी। तो ये भीम बेटिका गुफा जो है पूरा पाषाण काल का, यहाँ पर इसका चित्र देखने को मिला है। ये कहाँ पड़ता है भैया? तो एमपी के अब्दुल्लागंज रायसेन में पड़ता है बाबू। ठीक है, रायसेन, अब्दुल्लागंज के रायसेन में पड़ता है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यही पूछेगा। ठीक है, इसकी खोज कब हुई थी? तो उन्नीस सौ सत्तावन से लेके उन्नीस सौ अंठावन के बीच इसकी खोज हुई है। ठीक है, Bhimbetka very very most important, यही क्वेश्चन पूछता है। आग की खोज कब हुई थी? पूरा पाषाण काल में, सबसे पहले वाला पूरा पाषाण काल में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है साथियों मध्य पाषाण काल, बीच वाला। ये क्या है? बारह हजार ईस्वी पूर्व से लेके दस हजार ईसा पूर्व तक, बारह हजार से दस हजार ईसा पूर्व तक। तो इसकी जानकारी सबसे पहले खोज किसने किया है? तो करसाइल ने किया है अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में।
चलिए यहाँ पर साथियों हथियार के छोटे आकार का प्रयोग होता था कहाँ पर? मध्य पाषाण काल में। हथियार के बड़े जो पत्थर के हथियार थे बड़े बड़े, वो कहाँ पर? पूरा पाषाण काल। हथियार छोटे छोटे प्रयोग होते थे उसके आपका मध्य पाषाण काल। इसी छोटे हथियार को बोलते थे साथियों माइक्रोलिथ कहते थे। तो माइक्रो मैंने क्या होता है? छोटा, और लिथ मैंने कह सकते हैं पत्थर, तो छोटे पत्थर के हथियार को बोलते थे माइक्रोलिथ। ठीक है, इनका प्रमुख कार्य क्या था साथियों? अंत्येष्टि, मतलब अंतिम संस्कार करना। जब कोई मर जाता था तो उसका अंतिम संस्कार करते थे ही मध्य वाले। ठीक है, ध्यान देना है इस पर, क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम में। अब सबसे इंपॉर्टेंट साथियों क्वेश्चन ये पूछेगा कि अस्थि पंजर का पहला अवशेष कहाँ मिला है, बताइए। तो उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ के मह महदाहा में। कहां पर? महदाहा में। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यही क्वेश्चन पूछेगा। ठीक है, और है सराय नाहर में मिला है। ठीक है, तो ये दो आप याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं साथियों, आपका है इसके बाद नव पाषाण काल, जिसे उत्तर पाषाण काल भी बोल सकते हैं। इसकी शुरुआत है दस हजार ईस्वी से लेके तीन हजार ईस्वी पूर्व तक। ठीक है, तो दस हजार ईस्वी पूर्व से लेके तीन हजार ईस्वी पूर्व तक। चलिए, जानकारी के फॉर्म किसने दिया है? इसका नव पाषाण की जानकारी दिया है जान लुबाक ने। कौन है? जान लुबाक। ठीक है, तो नया नया सन है, नया नया पाषाण काल है, तो जान नहीं बोलते जान, तुम जान हो मेरी। तो जान लुबाक ने कहा है अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में इसका खोज किया है साथियों। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट इसका कार्य है कि अस्थाई आवास बनाए इन्होंने। ठीक है, तो नया नया पाषाण काल मतलब नए लोग, ठीक है, तो क्या किए इन्होंने? अस्थाई आवास बनाए। कृषि पालन, ठीक है, खेती करना प्रारंभ किया किसने? नवपाषाण काल ने। पशुपालन प्रारंभ किया नवपाषाण काल ने। ठीक है, तो कुत्ता सबसे पहला पाला गया पशु के रूप में। ठीक है, पहिया का, ठीक है, पहिया की खोज की इन्होंने। ठीक है, जो गाड़ी होती है ना, पहिए वाली गाड़ी, इसकी खोज की इन्होंने नवपाषाण काल। मनका मतलब घड़ा, मिट्टी का जो घड़ा होता है ना, मनका बोलते हैं भैया, उसका इन्होंने खोज किया है। तो ये इतनी जानकारी इन्हों से मिलती है, क्वेश्चन पूछेगा। ठीक है, अब है साथियों राख के टीले मिले हैं इसके नवपाषाण काल के, कहां पर? कर्नाटक के मैसूर के सगन कुल्लू में। ठीक है, सगन कुल्लू में मिला है साथियों राख के टीले, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम में। अब देखते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट, पशुपालन का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो आपके एमपी में मिला है साथियों, आदमगढ़ से। ठीक है, क्वेश्चन पूछेगा साथियों कि पशुपालन का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो एमपी के आदमगढ़ से और राजस्थान के साथियों बागौरा से। ठीक है, तो दोनों जगह से पशुपालन के साक्ष्य मिले हुए हैं, एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है।
आगे साथियों मेहरगढ़ कहाँ पड़ता है? पाकिस्तान में, बलूचिस्तान का पाकिस्तान, ठीक है। यहाँ से गेहूं और जौ के साक्ष्य मिले हैं, एग्जाम में क्वेश्चन बार बार आता है, ठीक है। आगे है बुर्ज होम कहाँ पड़ता है साथियों? तो कश्मीर में, ठीक है। यहाँ से क्या मिला है? गर्तवास मिला है। क्या मिला है? गर्तवास मिला है। मालिक के साथ कुत्ते का दफनाने का साक्ष्य मिला है, कहाँ से? बुर्ज होम से, ठीक है। यहाँ पर शब्द है बुर्ज होम, होम में कुत्ता मालिक के साथ दफना दिया। मेहरगढ़, मेहर जो है क्या बनाती है भैया? गेहूं जौ का रोटी बनाती है। कौन? मेहर बनाती है आपकी ना, तो मेहरगढ़ से क्या मिला है? गेहूं और जौ, ठीक है। बुर्ज होम, ठीक है, कुत्ता मालिक के साथ होम में दफना दिया, बुर्ज होम, ठीक है, गर्तवास मिला है, कोई दिक्कत नहीं है। पशुपालन बोलेगा तो आदमगढ़, ठीक है, और है बगौरा, ठीक है, तो गौरा और है आदमगढ़, ठीक है, आजमगढ़ नहीं है, आदमगढ़ है एमपी मध्य प्रदेश का। चलिए अगला है साथियों गुफ कराल, इंपॉर्टेंट है सब जो हम लिखे हैं बाबू, एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। मृद भांड का प्रमाण कहाँ से मिला है? गुफ कराल से मिला है। क्या है? गुफ कराल, ठीक है। तो गुफ कराल से क्या मिला है? मृत भांड का प्रमाण मिला है। आगे है कोल्डिहवा, उत्तर प्रदेश का कोल्डिहवा से क्या मिला है? चावल के साक्ष्य मिले हैं। एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, 6000 ईस्वी पूर्व का चावल है। अगला है साथियों चिरांद, यहाँ से क्या मिला है? बिहार में पड़ता है, सारण जिला में पड़ता है साथियों। हड्डी का उपकरण मिला यहाँ से, क्या मिला है? हड्डी के उपकरण मिले हैं यहाँ से, ठीक है, बिहार के सारण जिले में है चिरांद से। आगे साथियों अगला है साथियों लेहुरा दे, क्या है? लेहुरा दे से क्या मिलता है? नवीनतम प्राचीन चावल मिले हैं जो कि 9000 से लेकर 7000 ईस्वी पूर्व का है, ठीक है। लेहुरा दे से नवीनतम चावल के प्रमाण मिले हैं। ये सब क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है। आगे साथियों दमदमा, क्या है? दमदमा, दमदमा से एक कब्र मिला है जिसमें तीन मानव के कंकाल हैं। कितने हैं? तीन मानव के कंकाल हैं। कहां से? दमदमा से। दमदमा, ठीक है, दमदमा के तीनों लोग को दफना दिया गया साथ में, ठीक है। तो दमदमा से मिला है तीन मानव का कंकाल एक ही कब्र में। एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। आइए देखते हैं क्वेश्चन आंसर। कहता है क्वेश्चन नंबर टू कि भीम बेटिका की गुफाओं की खोज कब की गई थी, बताइएगा। अभी बताए हैं साथियों, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है, एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, वही क्वेश्चन लिए हैं। उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी, ऑप्शन नंबर बी है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। कहता है साथियों कि भारत में पाषाणकालीन शिला चित्रकारी कहाँ पाई जाती है, बताइए कहाँ पाई जाती है। अभी बताए हैं भीम बेटिका, याद कर लो, एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्या कहता है साथियों, निम्नलिखित में से कौन सा मानव गतिविधियों एवं सभ्यता के प्राक ऐतिहासिक काल का सही काल अनुसार है, बताइए। राइट आंसर क्या होगा भाई, बता दो भैया बाबू, क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल। ठीक है, मतलब 20 लाख से लेके 12,000 ईस्वी पूर्व, यहाँ पर 12,000 से लेके 10,000 ईस्वी पूर्व, यहाँ पर 10,000 से लेके 3,000 ईस्वी पूर्व तक काल रहता है। यही है तीनों का। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या कहता है अगला क्वेश्चन साथियों, सिंधु सभ्यता आ गया। तो इतना है पूरा पाषाण काल। अगले वीडियो में देखेंगे सिंधु सभ्यता से क्वेश्चन एग्जाम में जितने पूछे गए हैं और साथ में सिंधु सभ्यता पढ़ेंगे। Thank you, देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।